कलमेश्वर के तेलगांव में 13 मार्च से 14 मार्च तक 2 दिवसीय आदर्श शंकरपट का आयोजन किया गया, जिसका शुभारंभ पशुपालन, दुग्ध विकास, खेल एवं युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार के हाथों nagpur जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे, उपाध्यक्ष सुमित्रा कुंभारे, पूर्व जिला परिषद उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे, पशुपालन तापेश्वर बेस आदि की प्रमुख उपस्थिति थी।
पूरे जिले के किसानों की ओर से पूर्व जिला परिषद उपाध्यक्ष मनोहर कुंभरे ने पिछले 7 वर्षों से बंद इस बैल दौड़ को फिर से शुरू करने के प्रयासों के लिए पूरे जिले के किसानों की ओर से मंत्री सुनील केदार को धन्यवाद दिया। तो वहीं इतने सक्षम नेतृत्व के मार्गदर्शन में हमें काम करने का अवसर प्राप्त होकर हम nagpur जिले के ग्रामीण क्षेत्र की जनता तक हर योजना पहुंचने की हमारी कोशिश रहेगी, ऐसे विचार व्यक्त करते हुए जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे ने सभी किसानों को शुभकामनाएं दी। पशुपालन, दुग्ध विकास, खेल और युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने अपने संबोधन में कहा कि देश की अर्थव्यवस्था की कुंजी ग्रामीण क्षेत्र और मेरे किसान भाई हैं। पिछले 7 वर्षों से इस शंकरपट पर प्रतिबंध लगा हुआ था, राज्य के लिए प्रतिबंधित कर दिया था, जिसे माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने फिर से शुरू कराया। इसका श्रेय हम सभी को है। इस विचार को व्यक्त करते हुए उन्होंने विश्वास व्यक्त किया कि पशुपालन डेयरी विकास मंत्रालय द्वारा लागू की जा रही विभिन्न योजनाओं के कारण ग्रामीण अर्थव्यवस्था निश्चित रूप से मजबूत होगी। ग्रामीण क्षेत्रों के लिए पशु संवर्धन, दुग्ध विकास, खेल और युवा कल्याण मंत्रालय महाराष्ट्र सरकार द्वारा अनेक योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिसका लाभ अवश्य रूप से ग्रामीण अर्थव्यवस्था को होगा, ऐसा विश्वास अपने संबोधन में व्यक्त किया। कार्यक्रम स्थल पर पहुंचने पर मंत्री समेत सभी ग्रामीणों का ग्रामवासियों ने हजारों की मौजूदगी में जोरदार स्वागत किया। आयोजन का संचालन पंचायत समिति सदस्य गोविंदा ठाकरे ने किया तो आभार जिला परिषद उपाध्यक्ष सुमित्रा कुंभारे ने माना। आयोजित यह 2 दिवसीय शंकरपट तेलगांव के आदर्श क्रीड़ा मैदान में सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों के अनुसार आयोजित किया जा रहा है। इस आयोजन में ज्यादा से ज्यादा संख्या में सहभागी होने का अनुरोध बाबाराव भिंगारे और बाबाराव महाजन ने किया है। सावनेर से INBCN news के लिए किशोर ढुंडेले की रिपोर्ट।